सियारु समेलाई जे मसी मा प्रभुलाई धनेबाद दीनचु पर्वेश्वरले वहाँको बिविनन सीजन बाटा भाहरा ल्याउदेगरदा वहाँको बरतमान समयमा प्रभुले ल्याउद भाहरा को छा यो प्रजेंट सीजन मा जसलाई एपस्टालिक प्रफेटिक सीजन रिफर्मेशन को सीजन बनेरा भानीं छा और यो एपस्टालिक प्रफेटिक रिफर्मेशन को सीजन प्रभुले ल्याउदे होनुन छा रो पती जाना सहकर्मी हरुको जिग्या साच यो एपस्टालिक रिफर्मेशन, एपस्टालिक प्रोफेटिक रिफर्मेशन के हो बन्ने कुरा आरू मा अलिकती एशको मैले बुजी अनुसार को मैं बताऊना चाहांचू यो प्रेरितिय सीजन चें कुनी नया सीजन होईना रो कुनी मानिसले अथवा कुनी समुहले चें एशलाई नया गरीकने लियाएको न भायरा यो स्वयम पर्मिशोर पिताले आफनो एकलावते पुत्र एश संसार मा पठाऊना जब योजेना गरनु भायो और पर्मिशोर पिताले आफनो एकलावते पुत्र एश संसार मा जब पठाऊना भायो और हामिले माने को और हामिले स्वयम गरे को जो प्रेरित होनुँच प्रभु येशु और वहां को आगमन जब भायो ते बचन जब देहधारी भायरा अनुग्रह रसत्ते ताले भरिपुर्ण भायरा हमिले को बीच मा बास गरे हो और हामिले वहां मा पिता को एकलावते पुत्र को मही मा जो देखे हो और तिवो समय देखी यो प्रेरितिय सीजन शुरू भाय को हो योचे प्रेरितिय सीजन शुरू भाय को हो रवा पहिलो प्रेरित प्रभु येशु ख्रिष्ट होनुँच जो स्वर्ग छोडे रैस्पृति मा आऊनुभायो रवाहाले पिता को इच्छिया पुरा गर्नुभायो रवा प्रभु येशु आऊनुभायो रवाहाले धेरेई को रिफर्मेशन लेऊनुभायो तेसेले एपोस्टलिक, प्रोफेटिक रवा अगमबकता हरुका सबई अगमबाणी हरु चे वाहामा पुरा भाय मानव निर्मित जतिपनी परंपरा, धर्म हरू थिये, जतिपनी बेवस्था का कुरा हरू थिये, और ती समय बेवस्था वहां मा पुरा भए, ती पुरा भए का बेवस्था हरू लाई, वहां ले फेरी पुना परिभासित गरे रा मानिशर को बीच मा प्रस्तुत गर्नु भ तेसले प्रेरिती या भनिको चे पठाईये को मानिशो रब पिता ले आफनो एकलवते पुत्र लाई एस प्रिथी माँ पठाउनु भायो ताकी तियो पुत्र ले पिता को प्रतिनिधित्तो गर्णशक्नु भाय को होस। समय माँ पर्मिशोर पिता को मुखवाट निश्के को बचन जसले उचारन गर्द सा। तियो बचन में तियो सत्य चे में शतंत्रता मा प्रचार गर्णशक्नु प्रेरितिय मानिशे तियो मानिशो। तियो अवले को यो सीजन मा हमीले विविन्द कोरा हरू शुरू करू गर्णशक्नु तियो प्रेरितिय मुख्मेंट चे में वहां ले शुरू गर्णशनु भायं। पठाइये को मानिस बाए रह, पिता को प्रतिनिधित्टो गरे रह, औनी बचन देहधारी बाए रह, मानिस अर को बीच में अनुग्रहर सत्य ताले भरीपूर्ण बाए रह, त्यो बचन देखा परेटेशें। पूंतेयो रट्टी प्रेरीत अरली स्थापना गरे का कुरा हरू चे हमरो यो पुस्तासामा आई पुग्दा बिविन्न सीजन रविन्न प्याकेज बिविन्न प्रकार का मुद्मेंठ अरू बाट हुदेई आए रही ले आए रही रिफर्मेशन बने को क्यों कि बहा बने प् फेरी गये रहा तेई पुरानाई उसमा जो प्रभु एसुले स्थापना गर्न भायको थियो रद त्यो नया करार को जुन बचन लेचे पहिलो प्रेरी थरले जिकुरा गरेका थिये प्रभु एसुले संसर मा आउन भायको अनी वहाले परमेश्चे पिता लाई र आफैले अफैले आफैले आफैलाई वहाले पुना परिभासित गर्ण भायकोशा तेव शिनई पर्वत को भाययग्य पर्मिशोर जहां को द्रिश्य मोसालिपनी हेर्ण नसकेर लंपसार परे तेव आगो को ज्वाला, गर्जन, धुआ, तेव कमप तेव चटान, तेव पर्वत ने हलियो तेशरी जव पर्विशोर प्रकट हुनू उन्थे तेव भाययग्य पर्विशोर, तेव यहवे पर्मिशोर तेव पर्वत लाई कुनी पसुले कुनी मानिसले छुदा खेरी तेव मर्थे थी तेश्तो भाययग्य पर्मिशोर लाई प्रभु येशुले आए रचाए यो पिता रव पुत्र को नया मसक चाई वहां ले ले आए रावनो भाई। जब यो प्रेरित यो सीजन शुरू भायो, जो मुख्य प्रेरित जो पितावाट पठाईनो भायको प्रव येशु उनुँचा रव पठाईये को पितालाई प्रतिनिधित्त गर देए आऊनो भायो जहाँ चेलाहर ले भने कि हमीले तपाइलाई देख्यूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ यहवे नावपनी उच्चारण गर्ण डराओं थे रा बाइवल मा जा जा यहवे भनेर लेखे कुने तेसको साइड मा चे एड़ोनाई भनेर उच्चारण गर्द थे तेस्तो परमिशर लाई वहाले चे वहा मेरो पिता होनुँचा रा म वहा को पुत्र हो भनेर वहाले चे नया प्याकेज मा चे ले आराओं पुनाव परिभासित गर्द भायो तेसे ले तियो प्रेरित ले चाएं तेसरी पुदा परिभासित गरे रहा नया मंडली स्थापना गर्ण को निम्ती जब नया करार सुरु भायो नया करार को मद्धेस्त करता प्रभु येशुख्री स्टेशन सार्मा आऊनु भायो अनी वहाँले जवा मंडली स्ताप्ना गर्न को निम्ती वहाँले योटा иवटा structure दीनू भायो योटा धाए दीनू भायो रवहाले भनन भायो कि यो योटा नया मसक होयो छे रव जव मौय आऊनू भायो रव तेस्पोची नया दाखमद्या आयो अनि या बाइबल में लेखे को छा जब प्रभु येशु महिमामा उच्चालीनु भायो वहाले कईदलाई बंदी बनायार लेजानु भायो रहा मानिश्चर लाई बर्दान दीनु भायो थेलोजी को भासामा तेशलाई फाइफ फोल्ड मिनिस्ट्री बनीं चा वने बनायार लेजानु भायो रहा मानिश्चर लाई बर्दान दीनु भायो त्यों बर्दान चाए नया दाखमद्य होते चे त्यों नया दाखमद्य भित्र पहले प्रेरित अगमभकता प्रचारक, सिच्यक रहा मंडलीको गठालो त्यों यो फाइफ फोल्ड मिनिस्ट्री पंच दली या श्यवकाए अथवा एसेंशन गिफ्ट वहाले मैमा मुच्छालीनु भुदा वहाले कईदलाई बंदी बनायार लेजानु भुदा वहाले जुन बर्दान दीनु भायो त्यों बर्दान चाइए वहाले स्तापना गरेको धाचा मा मात्रे अटाउचा नत्र भने त्यों धाचा चाइए फुट्छा त्यों वहाले त्यों नया दाखमध्य जो पंचदली या श्यवकाई हो जो एसेंशन गिफ्ट हो जहां वहा उच्चमा चाड़ी जानु दावाले कैदलाई बंदी बनायर लाई जानु भायो रह मानिश्वर लाई बर्दान दीनु भायो आज मंडली को निमती बर्दान साबित भायको चा यो पंचदली या श्यवकाई पहले प्रेरित दोसरो अगमबकता प्रचारक, सिच्छक, मंडली को गठालो जसलाई नया दाखमद्य भनीन चा जसलाई बर्दान भनीन चा त्यो बर्दान चाएं त्यो नया दाखमद्य नया मसक मा मात्रे अटाउं चा पुरान मसक मा चाएं अटाउं देना त्यो नया मसक माने को चाएं जो प्रभु येशुले स्तापना गरनो भायो प्रभु येशुले स्तापना गरे को नया मसक चाएं परमिश्वर मेरो पिता र मा परमिश्वर को पुत्र र मा मानिश्वर को पुत्र त्यों चे नया मसक होते चे जसलाई अईले चे पितार पुत्र को करार को संबंद वनी चे पितार पुत्र को करार को संबंद वनी चे त्यों चे नया मसक को रद त्यों पितार पुत्र को करार को संबंद त्यों नया मसक मां मत्रई नया दाखमद्य अटाउं चे सीजन मा प्रविश गर देई ते सीजन मा सेवा गर देई तेहां का सबही कुरार अनुभव गर देई अईले एपस्टालिक प्रोफेटिक रिफर्मेशन को यू मुम्मेंट मा आउदा मले धेरे कुरा देखे कुछू यू नया दाखमद्य चेहें आयो यू नया दाखमद्य चेहें मंडली मा आयो यू नया दाखमद्य मा फेरी पेने एशला है रिपीट गर देई बन देई शू नया दाखमद्य चेहें जब प्रव एशू महिमामा उच्छाली नुभव वहाले कईद लाई बंदी बनार लाई पुरानों मशक भने को चें कियो वने जहां पितार पुत्र को करार को सम्मन्द इस्तापना वहिशके को चैना जहां संक्स्तागत्र संप्रदाइक परिपाटीर प्रणाली छो तेसमा चैना यो अटाओ देना तेसमा यो अटाओ देना तेसेले आज मा आफ़े पीनी पास्टर भाय को नाताले मेरा पास्टर सहकरमी हरुको पीडा मलाई थाच सबाई कुरा समर्पन गरेर मंडली स्तापना भयो तर त्यों मंडली फुर्दा को पीडा चैं कस्तो उंचा भन्नी कुरा मलाई थाच त्यसेले मेरो सरोकार चा मेरो प्रात्ना चा कि अब हरेक मंडली मा यो नया दाकमध्य जब प्रभुयेशु आउनु भयो रवहां उच्च मा चड़ी जानु भयो रवहाले कैदलाई बंदी बनायर लई जाना यो बर्दान दिनु भयो हरेक मंडली को निम्ती यो बर्दान साबित होना सके कहोश यो बर्दान तब साबित होन्च जब हरेक मंडली मा चैं यो नया मशक इस्तापना होन्च यो नया मशक इस्तापना ह यो नया मसक मा मत्रै प्रेरित हरू, अगंबक्ता हरू, प्रचारक हरू, सिच्छक हरू, रा मंडलीको गोठालो चैं, अटाउं चैं, यो फुर्दाईन, एसले संत हरूलाई सुसजित पार चा, एसले क्रिष्ट को सरीर लाई निर्माण गर्दा चा, एसले वहांकी दुलाई सिंहार चा, तरा बिढम मना, अईले मेरो आफनाई बेक्ति गत अनुभाव, रा मैली वरी परी देखदा, पास्टर एकलो, मंडली अनाथ, रा नया दाकमत देतेहां आउंदा, नया मसक तयार नभाई सकदा, तियो फुटे को देखदा खेरी, पास्टर रा विश्वासी मा भाई को पीडा, रा बाईर को समाज ले हेरने द्रिष्टिकोंड, रा हमरा आफनाई भित्रको पनी, जुन दाउत को अभिशेक हमिले गुमायर बश्णु परेको छा, तियो दाउत को अभिशेक सत्रु अरुको बीच मा, सासन गरने अभिशेक लाई, हमिले गुमायर बश परेको छो रत्य सेले अईले को यो सीजन मा एपस्टलिक प्रोफेटिक रिफर्मेशन मा परमेश्चर ले जो वहाको मंडली हो जो वहाको परमेश्चर यो मंडली परमेश्चर को घराना हो यो छे परमेश्चर को घराना हो यो छे यो कुनी डिनोमिनेशन हो यो इंस्टिटूशन हो यो कुनी पनी प्रकार को रिलीजियस सेट अप चाए हो यो जैले पनी परमेश्चर ले आपनो घराना निर्माण गर्ण भायको छे त्यो घराना मा पिता रा पुत्र को करार को संबंध होंच रा जहां दुई पुस्ताले परमेश्चर को घराना निर्माण गरे रा सोर्गमा भायको परमेश्चर को घराना रा प्रिथिमीमा भायको परमेश्चर को घराना क्रिष्ट नाउंजल सम्मा साच्छी को रूप मा परमिश्वर पिताले स्थापना गरना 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 शिठ्यक ले आपनो बर्दान परिचालन गरनु उनच, मन्डलीको गोठालो ले आपनो बर्दान परिचालन गरनु उनच, तियां फुटे रहुईन जूटे रहुँशू। संतहरु सुसजित हुदै वहां की विश्वव्यापी दुलही विश्वव्यापी मंडली सिंगारिदै जानुपर्ने मा आज विभाजन, विभक्ती, विरक्ती, भायर एक प्रकार को सक्तिशाली भ्रम को आत्मा प्रविश्करे र एक अरका का भार उठावर ख्रिष्ट को वेवस्ता पुरागर बन्दको सत्ता मा एकले अरकालाई टोकने र निलने गरे र एक अरका वाटई नाश्व हुने होकी भन्ने डर र त्राश्व मा मंडली गुजरी रहे को अवस्ताचु मंडली गुजरी रहे को अवस्ताचु गर्ना सके को होस्त वनी मेलो प्राथ्ना सुझ जाहां कम्पिटिशन होई न कम्पलिमेंट हो षामी एकरका का प्रतिश्परदी होई न हमी एकरका का परिफूरख हों हमी एकरका बिना अधुराश्व गिना वने ममा भाय को अनुग्रह रा यहारुमा भाय को अनुग्रह को इस्तर फरक फरक सा जबा हमी एउटाई टेबुल मा विविन्ना अनुग्रह का नाप भाय का मानिशरू बस्त साँ हामी हरेको अनुग्रह को पहिचान भायरा त्यो अनुग्रह को ना पनुशार को सेवकाई जवा हामी गर्द चाहूं अनुग्रह ले भरीपूर्ण भायरा क्रिष्ट तेहां देखा परनु हुंच अब को समय मा मंडली लाई पर्मिश्वर ले एसरी गये को चाहानू उन्च तेसे ले यो धाचा, यो प्लेटफर्म, यो पैटर्न प्रभु एसुले ले आएरा आऊनू भायो तेसे ले प्रेरितिय भनिको चाहे त्यो जहाँ पावलले भन्नू भायो गलांती चार को उन्नाईस मा मेरा साना केटा केटी हो ख्रिष्ट तिम्यरुमा पूर्ण रूप मा निर्माण नहुंजल, ख्रिष्ट तिम्यरुमा नवनुजल सम्मा, मा प्रशव बेदनामाचू प्रशव बेदनामाचू, मिरो प्रात्नाच, मन्नलीमा, गुरुजन हरूमा, पिता को हैशियत्मा, इस्तापना गरनुभाय का परमिस्वर का जन हरूमाचे यो पिडा आयक होस जहां क्रिष्ट नवनुन जल सम्मा हामिलाई दिनु भायका मानिश हरुमा हामिका पठाउनु भायका मानिश हरुमा विश्वासी हरुमा क्रिष्ट नवनुन जल सम्मा हामिलाई प्रशब बेदनाले चापे जस्ताई भायक होस जब यो पीडा हुँँछ अनि तेस्पची क्रिष्ट बनिन हुँँछ अणि त्यां बाठ चायं त्यों गर्वा मा चायं पुत्र पइदा हुँँछी तेसेले जब पुत्र पैदा हुँँछ, जब खृष्ट बनिनु हुँँछ, जो पर्मिष्टर को पुत्र रा मानिस को पुत्र हुँँछ, जो पर्मिष्टर को अनुग्रह मा रा मानिस को अनुग्रह मा बुद्धी मा रा कद्मा बृद्धी हुदे ही जानुभायो त्यों ख्रिष्ट पूर्ण रूप मा नवनुन जेल सम्म आज मंडली लाई विश्चेश गरे रा मंडली को पिता को हैशियत मा इस्तापना गर्णुभाय को मानिश जसले टेबुल सजाँ छा रा त्यों टेबुल मा भोजन पस्किन छा जुन भोजन को मुख्य भोजन चे मारिये को थुमा हो जब त्यों पिता ले मारिये को थुमा लाई पस्किन हो उन्छा परमिश्वर पिता को मुख्वाट निश्के को बचन यो बर्तमान समय मा जब त्यों पिता को मुख्वाट निश्किन छा अनि त्या त्यों टेबुल को वरी परी बसे रा त्यों मारिये तियो बचन खाने ती पुत्र हरुचे जैतुन का मुना जस्ते होनेशन। पुत्र हरुचे जैतुन का मुना जस्ते होनेशन। गलत तरीका ले बुजियेको छ, बुजाईयेको छ, हमरो बरी परी देखा परेका कुरा हरुचे जैतुन का मुना जस्ते होनेशन। यो पुजिशनल फादर होई न। पुजिशन चैए होई न। जसरी पती पत्नी को सीर हो। यो हेडशीप चैए पुजिशनल हेडशीप होई न। यो फंक्शनल हेडशीप होई चैए। पत्नी बंदा अति उत्तम भाईको होनाले अथवा पत्नी अलिकति तला पत्नी अलिमाथी भाईको होनाले सीर भाईको चैए होई न। पुजिशनल हेडशीप होई न। फंक्शनल हेडशीप होई चैए। पत्नी को भन्दा पती को जिम्मेवारी बड़ी भाय को हुना ले तियो जिम्मेवारी को हिसाप मा जे उसलाई शीर भने को रद तियो पती को तीन वटा जिम्मेवारी होंच पत्नी को लागी रद तियो घराना को लागी तियो पती चे पुजारी हो पुजारी होते छे रह बेदी को आगो जली रहोस रह त्यां बेदी निर्माण भाई को होस रह बेदी को आगो कहिले ननीबे को होस रह तेश्मा त्यों मेल बली रहोम बली चड़ाईये को होस रह त्यों परिवारिक बेदी निर्माण गरने जिम्मे बारी छे पती को भाय को ना ले तो चाहिए सिर हो जशरी हबबाले पाप गर्यों हबबाले फल टी पेर ले आयो रत्यो द्वारा पाप प्रविश्वायो तर परमिश्वर ले यह आदम तो कहां छा स्वर्ण वायो आदम चँहें जवाब देही बिख्ती होते चाँ शीर भायक Prayuna나로 आज घाले लेखा दिनु परने भायक से ना लेख कोहिएं बाधिक परीवारिक बिडी रःश शामुहिक बेदी नेर्मान गर्नें जिम्यवारी पतिमा भायको होना ले located से सीर हो तेसले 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 तेसले आत्मी की युद्ध माल चे अग्वाई गरनू पर्णी हुन्छा, तेसले आत्मी की हाथत्यार धारण गरेको हुनू पर्णी हुन्छा, तेसले सत्रु चिने को हुनू पर्णी हुन्छा, और आफनो परिवार लाई सुरच्छित राखनू पर्णी हुन्छा, और एक और विजे वाट और को बिजे तिरह जानु पर लेयुद हुँचे, त्यो हैेसियत वोधित में तू जिम्म्यवारी भाय को हुण मैं और चेये शीर होते चेये। तो पोजिस्टनल हेडशीप होई न, फंक्शनल हेडशीप होते छे तेसरी नए यो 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 एपस्टलिक प्रोफेटिक रिफर्मेशन मा चाहिए पिता चाहिए बोटिंग सिस्टम ले मानिसको मत ले अथवा कुनिपनी प्रजातांत्रिक परिपाटी ले योटा पद ओहदा नियुकत गरिये को चाहिए होई न ते छे तेसले पोजिस्टनल फादर होई न यो चाहिए फंक्शनल फादर हो यो पिता ले परमेश्टर को घराना का मानिसर लाई ठीक समय मा भजन भोजन पस्की नुपरने भोजन जुटाउनुपरने हैश्यत मा चाहिए यो पिता हो तेसले तेसले पिता को बुजाई चाहिए हाली कती फरक चाहिए या निरब तेवा अर्थमा पिता हो बने और को अर्थमा चाहिए यो पिता ले चाहिए स्वर्गियव पिता को स्थान लियेको चाहे होई ना यो रिप्लेश्मेंट चाहे होई ना स्वर्गियव पिता को रिप्लेश करेको चाहे होई ना यो रिप्रिजेंटेशन हो यो चाहे यो रिप्रिजेंटेशन हो तिसले स्वर्गियव पिता लाई यो परिपक को पुत्र यो बचन को मानिस ले चै एसको बचन द्वारा एसको सिद्धांत द्वारा एसको दिन-दिन को जीवन द्वारा एसले जीवने अदेश्य द्वारा सोर्गमा उनुने पिता प्रकट हुनु परने भयको हुनाले योचे योचे येसलाई चे पिता भनेरा भनींचा तेसले कज़ोटी यो पितारा पुत्र को करार को सम्मंद यो अनौठो यो नया अथवा यो परमिशर को घरानामा अपाच्य यो प्रभु एशुको आगमन देखिने इस्थापना भयको हुए छे तेसले क्रिष्ट जबा हमीमा बनीनु उन्छा त्यो परिपक को हुदै जान्छा त्याहिमा बनी एको क्रिष्ट परमिश्चोर पिता को अनुक्रह रा मानिस को अनुक्रह रा बुद्धी रा कद्मा जब यो ब्रिद्धी हुदै जान्छा यो ब्रिद्धी हुने माहोल जब उसले पाउंछा यो जब यो संस्कार जब पाउंछा त्यो संस्कार चाहिए प्रेरितिया संस्कार हो यो प्रेरित तिया संस्कार चाहें, प्रेरित दुय अध्याय को बैलिस्ट पदमा हमिले हेरियों हने, प्रेरित हर को सिद्धान्त, संगती, रोटी भचाई रप्राक्नामा दिनहु भक्ति साथ लागी रहन थे, यो कुने योटा इवेंट न भायरा, योटा कल्चर को रूप मैं स्ट्वलिष्ट बहए को अनु पदाशा, अनि यो कल्चर मा चाहें, हामिमा भायरा, क्रिष्ट जो पुत्र हुनाँचा, तियो बनिदध ही जानाँचा, रो तियो परिपक् को अखताई जानाँचा, रो तेस पची तियो पुत्र लेचा, पिता लाइ प्रकट तिसेले यो नया मशक हमी नया दाख मद्यको सीजन मा आये का सौँ जब प्रभु येशु नया करार ले हमिलाई दियेको यो ठुलो बर्दान हो चे प्रभु येशु जब आउनु भायो वहाले यो पंचा दलिया शेवकाई दिनु भायो यो पंचा दलिया शेवकाई चे प्रेरितले मो प्रेरित हुँ वन्दै तियो आफई शेवा गरना थाले अगमबक ताले आफणाई छुट्चाई अनुग्रह परिचालन गरना थाले प्रचारकले आफणाई तरीकाले प्रचार गरना थाले शिच्छेकले आफणाई तरीकाल पुरानाई मसक माचे भयो भने त्यों मसक फाट शा त्यां विभाजन आउँ शा मंडली तुटने मंडली फुटने अनि तेस्वाची पास्टर रा विश्वाशी को बीच मा तितोपना आउने पीडा बोक्ने गोलमाल का कुराहरू थकाउने रा गलाउने कुराहरू पार्णी कुराहरू जो देखा परीकोच मेरो प्रात्ना छा हरेक मंडली मा चे यो नया मसक स्थापना भपहर, त्यों नयदाकमध्य हो थीरीक को होश़कोशारू थे थे आविद्यों मार्णार चभ पुत्रकों करदार को सम्मंद जो यो नया मसक हो त्यो नया मसक चे हरेक मंडली मा जवा इस्तापना हुँँच अनि त्यां चे प्रेरी ता उनु भाय वाने पनी डर हुदेईन अगमबक ता उनु भाय वाने पनी डर हुदेईन प्रचारका उनु भाय वाने पनी बर ना, चिंदे सेंधर, बल सरा जर्णने, बल भालोने जने दर हो देना, र Springsthmom. पर्मिश्वर पिता को इच्छे वहां को गाराना को निम्ती यो हो तेसेले हावी प्रभुलाई धनेबाद दिन चाहूं कि धन्नेती आत्मामा भकाउने र तिर्खाउने अरू तिने अरू त्रिप्त पारे नेशन मंडली मा हरेक मा यो पवित्र भोग जागे को होश ताकि एक करकालाई देखे र प्रतिशपर्दी को रूप मा त्रसित भायरे हेर्णो को सथ्टा मा एक करकालाई देखे र परिपुरक को रूप मा हमिले अंगाल न सकाँ ताकि आमी एक करकाको निम्ती आसिस को कारण, रमाहट को कारण, हर्षक को कारण होना सकाँ र हमी पुत्र को हैसियत मा रहे र परिपक को बंदय, पिता को हैसियत मा देखा परूँ ताकि स्वर्ग मा हुनुनी पिता को महीमा हमरो जीवन बाट प्रकट होना सके कहस। वहां को सोभाब को बास्तविक प्रतिरूप हमी देखा पर न सकाँ एस पृथियमा तेसेले पर्मिष्णर लाई धन्यबाद दिन चाओं बिविन प्रकार का उतार चढ़ाप को बावजूद बिविन शीजन बाट पार मुदही पर्मिष्णर ले मलाई रा मसमा भाय का अरुमानिश अरु जुन अईले यो यो एपस्टलिक प्रोफेटिक रिफर्मेशन जो सुरु भायो आजवन्दा विश्वर्ष अगाड़ी अनि रा यो एपस्टलिक प्रोफेटिक रिफर्मेशन डाक्टर एस्वाई गविन्दर बाट जो साथ अफ्रिका को डर्बन को फिनिक्स मा हुनुँचा अनि वहा संगत जब 2010 मा मेरो भेटवायो मा जब यो संप्रदाइक इंस्टिटिूशन र धर्म को परिपाटि मा गरुँगो जुआ मा बोब रहे र म थाके को बेला मा जहां प्रभु येशु ले भन्दो भायो मेरो जुआ बोक किने की यो हलका चा मसंग शीक किने की मा बिनेई रिदै को शुआ मिरु जुआ बोका क marshmallow किन की यो हलुकाचा वन्दा तेती वेला प्रभु येशू आउँ दाखेरी योटा अर को जुआ थियो जुन जुआ गरूंगो थियो ते जुआ छाएं रीलीजन को जुआ थियो धर्म को जुआ थियो येशु आउँ दाखेरी योटा अर को जुआ थियो जुन जुआ गरूंगो थियो त्यो जुआ चाएं रिलीजन को जुआ थियो धर्म को जुआ थियो और अधि त्यो गरूंगो जुआ ले थाके का हरुको बीच मा वाले बलावर्टेर भर्णो भायो मेरो जुआ बोका हे सबए थाके कारा मेहनत गरने हरु हो म कहां आओ मति मेरो लाई विश्राम देनेशु रब मेरो जुआ बोका रति मेरो ले विश्राम पावने चाओ तेशले यो भर्म को परिपाटी ले थाकाय का रा थाके का मानी सर लाई वहांले बलावत डिये रा मिरो जुआ भोका कीनिकि यो हलुका चाह वन्मा वहांले दिने जुआ चाहिए है रिलीजिन को री ना रेलेशन्शीप को जुआ खुआ हो धर्म को परिपाटी भन्दा पनी करार को संबंध भाए रहा हमी हरेक का रिदे अरु एक अरकातिरा फर्किये वने स्राफरु मेटीन छन तेसेले फेरी यो सीजन माँ चै एलिया अगम बकताको अभिशेक माँ शेवा गरने मानी सरुपरमेशोले इस्तापना गर दें और एलिया अगम बकताको अभिशेक के हो भने दर्म परिवर्तन गरने अभिशेक होई न, रिदे परिवर्तन गरने अभिशेक होई न, रिदे परिवर्तन पनी, यो अगिल्लो पुस्ता को रिदे पच्छिल्लो पुस्ता को रिदे तिरा फरके कहोई ताकि दूई पुस्ता भए रह एश प्रिथी मा परमिश्व को राज्य इस्तापना गर्न सके कोई शारी अबराहम रह इसाहक भए रह अबराहम लाई परमिश्व ले भन्नु भायो मोरिया को डाना मा गए रह बेदी बना रह बलिदान चड़ा रह त्या पनी बलिदान चईति रह गर्न लाई लगे रह जानू भायो गधा मा दावरा गधा हांकने नोकर तीन दिन सम्मा हिने रह जब ताड़े बाट त्यो बलिदान को इस्तान त्यों मोरिया को डाना देखा परे आँखा ले देखे अबराहम ले भने नोकर लाई रह गधा लाई के वन्तिमेरों यही बस कि नोकर को हईशियत वहे को मानी इस बेदी मा जाना सकते नै रती बलिदान होना सकते न रह तेसला बलिदान करना पड़े ना राजमीर प्रात्ता चा मंडली मा नोकर को हैश्यत भय का मानिशर को कारण आज बलिदान चड़ाओन सके को चाहे ना रा मंडली मा पुत्र को हैश्यत भय का मानिशर देखा परेका होन रा अबरहाम जस्ता पिता हरू देखा परेका होन इसाक जस्ता पुत्र अरु देखा परेका होन जहां परमिश्वर ले तोके को ठाउमा बेदी निर्मान गरे रहा त्या बलिदान चणाऊना सक्के गोश अब रहाम ले भन्नुभा नो करलाई तो यही बस और च्वरा लाई त्यों दावरा बकाउनो भायो अनि बाटो में हिर्दाई गये पची छराले भन्नुभा बुआ हमिसंग दावरा छा हमिसंग थुमालाई बांधने डोरी छा हमिसंग बलिदान गरने छुरा छा तरा बलिदान को थुमा खई अब्रहाम ले भन्नोभाय चरा बलिदान को थूमा परमिष्ट ले जुटाओनों उन्चा दिटेले बेदी निर्मान गरे तर बलिदान को थूमा देखे न रब पुत्र ले चें स्वईच्छाले बेदी मा अरपण भाय रबलिदान को निम्ती तयार हुँँच पिता लेचे आपनो एकलो ते पुत्र लाईचे बलिदान गरना हुँँचा और त्यानी रशेवा को भाग पुरा हुँचा जब अबराहम ले आपनो हाथ उठाए रा त्यू छोरा माथी त्यू केटा माथी चक्कू प्रहार गरना लागदा स्वर्ग उघारी यो अबराहम तैले आपनो हाथ यो केटा माथी न बढ़ा त्यस्वाची फरकेरे हेर्दा जाडी मा थुमा देखा परे। अबराहम ले आपनो छरालाई फिरता पाए त्यू थुमालाई बलिदान गरे और अनि त्यां दूई पुष्ता ले पितार पुत्र लाई पुत्र ले तेती वेला पर्मिश्वर लाए और को तरीकाले और को इस्तर मा देखा परे। त्याने उनले भने परम प्रभु को डाणा मा जुटाए ने छा। परम प्रभु को डाणा मा जुटाए ने। तेसले मंडली मा आज दूई पुष्ता खड़ा हुनु आवस्यक्ष। त्यों दूई पुष्ता चें पिता रा पुत्र खड़ा हुनु छ। रा मंडली मा फेरी एलिया अगमबकता को अभिश्यक मा शेवा गरने मानिश्वर द कायकोंस ? बुवा को मन छरतीर र छरा को मन बुवा तीर फरक्येकोंस ? ताकी त्यों स्राप हटिये कोasters MARY को तेसेले मेरो प्रात्ना चा यो ढाचा मा अमेरको बीच मा चब पर्मिषर को घराना निर्माण हुँँच और श्राप हरू मेटी नेशन रहे तेहां पर्मिषर का आसिस हरू देखा पर नेशन तेसेले यो सानो सेशन मा केई कुरा हरू थोरे भायपनी आखी ज्यालबार्टा हमीले हर न सक्यों रहे इसमा धेरेई अरू कती कुरा हरू छन रहे पर्मिषर ले वहांको समय मा इस सबई कुरा हरू आपनो मंडली मा वहाले प्रकट गराऊं देई जानुभाय कहोस रहे मंडली को रिदे को आखा चहकीलो होना सक्ये कहोस कुन महिमा को निमती हमी बोलाईये का हूँ तेसेले संतहरू संग्षंगई श्यवागर्ण पाईये कहोस हरे एक मंडली मा एलिया गंबक्ता को आत्मा मा श्यवागर्णी मानिश इस्तापना होना सक्ये कहोस जसले बुआ हर को रीदे छरा हरु तीरा रा छरा हर को रीदे बुआ तीरा फरकाय रा स्राप रुमेटिये काहुन रा हरेक मंडली मा नया मशक इस्ताफना होना सके कहोस पिता रा पुत्र को करार को सम्मंद को त्यो नया मशक ज़श्ма युन्या दाखमध्य बरदान को रूप मा ज़ो प्रवली दिनुभाय को चा पंचा दलीय bon शेवकाई त्यो परिचाली थो नसके को होस त्येस्लेपैं, प्रिष्ट को सरीर लाई तोडने होई न, प्रिष्ट को सरीर लाई निर्माण गरने होना सके को होस ताकि हमी एकरका को निम्ती आसिस को कारण, हर्ष को कारण, रमाहट को कारण भायर एकरका का भार उठाउंदे ख्रिष्ट को वेवस्था पुरागर्न शकौंग ताकि हमी एकरका को निम्ती हमी उठाउंदे ख्रिष्ट को कारण, हर्ष को कारण, रमाहट को कारण भायर एकरका स्रिष्ट को वेवस्था पुरागर्न शकौंग पड़िपको पूत्र भायर पिताको हैशियत मां त्यो स्र्गिय पिता लाई प्रतिनिधित्यो गरदै मानिसर को वीच मां सेवागर्न शकौंग ताकि स्रग मां हुनुनिय पिताको राज्य एस पृतिविमां आऊना सके कहोंग रमहा को इच्छे आस्वर्ग मा जस्तो छा ये च्परिधी मा पुरा होना शाके कऊач यो तव मातर है पुरा हुँँच जब यो आत्मीकी सत्यतालाई हामे शारिरिक रूप मा बेख्टा गरना धाल छो यो आत्मीकी सत्यता चई पर्मिश्वर मेरो पिता हुँँच रमपरमिष्वर को पुत्र हुँ बन्नीकुरा परमिष्वरले पिता को हैशियत मा राखे को परिपक को पुत्र जो भचन को मानिशो जो अनुक्रह को मानिशो त्यो मानिश संग करार को संबंध मा प्रविश्च करे र पुत्र को रूप मा हमी ब्रिद्धिं उदई त्यो पिताले हमरो गंतब्य स्थान मा पुर्याँन शक्नु भायक होस र त्यो गंतब्य स्थान चें क्रिष्ट को पुर्णता को ख्रिष्ट को परिपक्को ताको पुर्ण ताको नाप्षम्म पुगाउने त्यो गंतब्वे स्थान मा त्यो पिताले पुत्रलाई पुरेवन शक्नुबाय कहुश। भाईर सर्प जस्ताई चलांक वनेको सर्प लुक न जान्द सु। प्रभुले दिनुबाय को ठाउमा लुकेरा सेवा गरे। रा साइद 2023 देखी अब प्रभुले वन्नुबाय को कुरा साइद यो समय आयो जस्तो लायको सु। कि मैले तिमिहर लाई कोठा भित्र भने का कुरा हरू दुरिमा गयर कराओ। प्रभुले 2010 देखी 2022 सम्मा यो बारवर्श साइद मलाय कोठामा दर्शन दिये का कुरा हरू कोठामा मिरो ब्रोकेन नेश्वाटा आयका कुरा हरू वहांको चरण मा बसेर शिके का कुरा हरू 2023 मा अब धुरिमा गयर कराओनी समय आयको ओकी जस्त मलाय कोठामा अब 2023 मा एदी सार्वजनिक रूप मा सबय कहां परमिशर को घरानामा यो संदेश यो सीजन रयू समाचार पुगेर अब परमिशर को घरानामा विश्राम मिले को होस पने एदी प्रभु को इच्छा हो बन 2023 मा तेस्को निम्ति पनी मत तयार चु रव प्रभुले अनुग्रह, क्रीपा रव आसिस दिनुभाय कहोस र यार सबयलाई फेरिपनी जय मासी प्रभुले आसिस दिनुभाय कहोस